Hello friends, एक बार फिर से स्वागत है आपका इस नए Video Lecture में। तो आज के इस Video Lecture में हम लोग बात करने वाले हैं आपका जो लास्ट टॉपिक है वो है आपका Domestic Commercial Appliances। ठीक है, इसमें हमको लगता है दस नंबर आपका फिक्स है। क्वेश्चन होता है पेपर में जो आता है वो इन्हीं सारे पे आता है आपका टिप्पणी करने के लिए। ठीक है, शॉर्ट नोट लिखने के लिए ये सारे जो आपके हैं इन पे आपका शॉर्ट नोट आता है, लोग लगभग दस नंबर का आप इसमें से पा सकते हैं। ठीक है, दस नंबर थ्योरी का है, दस नंबर नहीं मिलेगा फिर भी आठ नंबर या नौ नंबर आपको अगर अच्छे से लिख देते हैं तो मिल सकता है। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कंज्यूमर electronics होता क्या है। सारे सब्जेक्ट को हम सारे टॉपिक को पढ़ लिया कंज्यूमर electronics में, लेकिन कंज्यूमर electronics एक्चुअल होता क्या है इसका डिफिनेशन हम लोग सबसे पहले जानते हैं। Consumer electronics refers to any device containing an electric circuit board that is intended for everyday use by individuals. For example TV हो गया, कैमरा हो गया, कैलकुलेटर हो गया, स्मार्टफोन हो गया। तो जो भी कंज्यूमर electronics है वो कहाँ पे यूज होता है हम लोग का, जो भी रोज़मर्रा की ज़िंदगी हम लोग सामान यूज़ कर रहे हैं जो कि इलेक्ट्रिक से संबंधित है, ठीक है, वो क्या होता है आपका कंज्यूमर electronics के अंतर्गत आता है। जैसे टीवी हुआ हम लोग का, कैमरा हुआ, ठीक है, कैलकुलेटर हुआ, स्मार्टफोन हुआ, ये सारे Video Lecture में हम लोग कवर करेंगे। माइक्रो, microwave oven क्या होता है इस Video Lecture में कवर करेंगे। ठीक है, उसके बाद हम लोग कवर करेंगे डिजिटल लॉक्स क्या होता है उसके बारे में। फिर अगला जो हम लोग का टॉपिक रहेगा वो food processor रहेगा। फिर अगला जो टॉपिक रहेगा वो स्कैनर रहेगा। और जो अगला जो टॉपिक रहेगा वो का जेरोक्स, xerox machine रहेगा, जो फोटो कॉपी वाली मशीन होती है उसको भी हम लोग को पढ़ना है। अगला जो टॉपिक हम लोग का वैक्यूम क्लीनर। ठीक है, ये छः पॉइंट है आपके, छः टॉपिक हैं, छः टॉपिक आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दस नंबर आपको दे के जाएगा। ठीक है, इसमें क्योंकि आपका शॉर्ट नोट लिखने के लिए आता है। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं आपका microwave oven क्या होता है। तो microwave oven के बारे में सबसे पहले हम लोग बेसिक नॉलेज देखेंगे, फिर इसका ब्लॉक डायग्राम देखेंगे। ठीक है, बहुत ज़्यादा डीपली नहीं पढ़ना है, सिर्फ आपको बेसिक बेसिक जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसी को नोट डाउन करना है, उसी को एग्जाम में लिखना है। तो first point, it is electronic और electric oven that heats and cooks food, food by exposing it to electro, electromagnetic radiation in microwave frequency range. तो जो माइक्रोवेव होता है उसका यूज हम लोग क्यों करते हैं, हीट जो अभी हम लोग, हम लोग का जो फूड है या फिर जो हम लोग का फूड है उसको कुक करने के लिए, पकाने के लिए या फिर उसको गर्म करने के लिए हम लोग इसका यूज़ करते हैं microwave oven. आपके स्क्रीन पे आ रहा है, कुछ इस फॉर्म में होता है microwave oven. ठीक है, तो बहुत सारे घरों में इसका यूज होता है। ठीक है।
तो जो microwave oven होता है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन पे काम करता है, ठीक है। जो भी हम लोग का फूड रहेगा उसको हम लोग एक चैम्बर रहेगा आपका फूड का चैम्बर, ठीक है, उसमें रख देंगे और वहाँ पे अगर आपको हीट करना है, उसको हीट करना है तो भी वहाँ से जो हम लोग का भोजन है, जो भी हम लोग का फूड है वो हीट हो जाएगा, या फिर उसको कुक करना है, अगर आपका कुक करना है उसको वहाँ से आपको कुक भी कर सकते हैं, ठीक है। तो microwave oven यही है कि आपको अगर अपने फूड को हीट करना है तो भी इसका यूज़ कर सकते हैं, या फिर इसको कुक करना है, कुकिंग करना है जो फूड्स हैं तो भी हम लोग इसका यूज़ कर सकते हैं। अगला पॉइंट वर्किंग प्रिंसिपल। तो जो microwave oven होता है किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है, तो आपका होता है डाइइलेक्ट्रिक हीटिंग। तो माइक्रोवेव के इवेंट, microwave oven क्या होता है, किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है, डाइइलेक्ट्रिक हीटिंग प्रिंसिपल पे वर्क करता है। अभी हम लोग समझते हैं डाइइलेक्ट्रिक हीटिंग क्या होता है। यूजेस फ्रीक्वेंसी नियर अबाउट, जो microwave oven होता है किस फ्रीक्वेंसी पर ऑपरेट करता है, तो 2.45 गीगाहर्ट्ज़, ठीक है, नियर अबाउट है, कोई सही जानकारी नहीं है, लेकिन नियर अबाउट इसके आसपास ही है, तो 2.45 गीगाहर्ट्ज़, ठीक है। इस तरह से आप एग्जाम में भी पॉइंट टू पॉइंट लिखेंगे, ज़्यादा इसमें लिखने की ज़रूरत नहीं है, पॉइंट टू पॉइंट अगर आप लिखेंगे तो अच्छा खासा नंबर मिलेगा। अगला पॉइंट, जब खाद्य पदार्थों में माइक्रोवेव पास होती है तो खाद्य पदार्थों में वाटर, फैट तथा अदर पदार्थ इन माइक्रोवेव से एनर्जी एब्जॉर्ब करते हैं। इस प्रोसेस को डाइइलेक्ट्रिक हीटिंग बोलते हैं। तो जो भी हम लोग का फूड होगा उसको एक चैम्बर में रखा जाएगा, ठीक है, और इस चैम्बर से हम लोग पास कराएंगे क्या, माइक्रोवेव, ठीक है, माइक्रोवेव जो फ्रिक्वेंसी होगा, जो माइक्रोवेव होगा उससे पास कराएंगे, और इसमें जो हम लोग फूड रखे हुए हैं उसमें वाइब्रेशंस होगा, ठीक है। खाद्य पदार्थों में जो भी वाटर है, अदर पदार्थ है, उसमें क्या होगा, वाइब्रेशंस हो गई, और वाइब्रेशन किस कारण से एनर्जी उसमें ऑब्जर्व हो जाएगी, ठीक है। जो उसमें भी फूड रखा हुआ है उसमें क्या होगा, माइक्रोवेव से एनर्जी इसमें एब्जॉर्ब हो जाएगी। इसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, डाइइलेक्ट्रिक हीटिंग बोलते हैं। तो जो microwave oven होता है उसका ब्लॉक डायग्राम कुछ इस फॉर्म में होता है। सबसे पहले आपका यहाँ पे कंट्रोल पैनल होता है, यहाँ से हम लोग इनपुट देते हैं। ये फर्स्ट आपका ब्लॉक होता है कंट्रोल पैनल, सेकंड ब्लॉक होता है हाई वाट ट्रांसफार्मर, ठीक है, और यहाँ पे जो थर्ड ब्लॉक है आपका हाई वाट कैपेसिटर होता है, ठीक है। अब हर इसको हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करके पढ़ा जाएगा, ठीक है। अगर आपको एग्जाम में इसको बनाना है तो दो पार्ट में डिवाइड कर लीजिएगा। तो यहाँ पे जो हाई वाट ट्रांसफार्मर है, यहाँ पे हाई वाट कैपेसिटर है, इससे कनेक्ट होता है आपका टर्नेबल मोटर, ठीक है, टर्नेबल मोटर कनेक्ट होता है, और इससे कनेक्ट होता है आपका ओवन कैविटी, ठीक है। और जो हाई वाट ट्रांसफार्मर है उससे कनेक्ट होता है यहाँ पे टर्नेबल से, टर्नेबल जो मोटर है इससे कनेक्ट होता है, ठीक है। ये तो हो गया दूसरा ब्लॉक। अब इस ब्लॉक के बारे में हम लोग बात करें तो यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले कंट्रोल पैनल, ठीक है। कंट्रोल पैनल के दोनों तरफ होगा आपका, एक तरफ होगा हुड, हुड मोटर होगा, दूसरी तरफ हीटिंग एलिमेंट होगा, ठीक है। फिर से आगे जाएंगे तो यहाँ पे फैन मोटर आएगा आपका, और इधर आपका लैंप आएगा। फिर से आगे जाएंगे तो आपका।
टाइमर मोटर आएगा, इधर आपका स्ट्रीटर मोटर आएगा, ठीक है। अगला आपका सीधे सीधे देखेंगे तो आपका टर्नेबल मोटर। तो यही है कंट्रोल पैनल में जितने हैं सारे के सारे मोटर हैं। अगर इसको छोड़ दें और इसको छोड़ दें तो आप देखेंगे कि सारे के सारे आपके मोटर ही हैं। तो इस तरह से आप इसका जो ब्लॉक डायग्राम है इसको बनाएंगे, इसको डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप अगर आपको याद है इसका ब्लॉक डायग्राम तो बना सकते हैं, अच्छा खासा नंबर मिलेगा। अब हम लोग देखते हैं जो microwave oven है उसमें कौन-कौन से कंपोनेंट हो सकते हैं। तो माइक्रोवेव, माइक्रोवेव ऑसिलेटर जनरेट करने के लिए मैग्नेट्रॉन तथा एक high, high voltage power source जो कि मैग्नेट्रॉन को एनर्जी पास करता है, ठीक है। हाई वोल्टेज पावर सोर्स का यूज़ करते हैं और एक मैग्नेट्रॉन होता है जो कि माइक्रोवेव ऑसिलेशन को जनरेट करता है। अगला पॉइंट, एक हाई वोल्टेज कैपेसिटर जो मैग्नेट्रॉन ट्रांसफार्मर से कनेक्ट होता है, ठीक है, तथा डायोड के थ्रू चेचिस से कनेक्ट होता है। तो इसमें एक हम लोग हाई वाट कैपेसिटर का भी यूज करते हैं और हाई वाट ट्रांसफार्मर का भी यूज करते हैं। अगला पॉइंट, एक मैगे-, मैग्नेट्रॉन सर्किट जो कि माइक्रो कंट्रोलर होता है। माइक मैक्ट्रॉन मतलब क्या है, माइक्रो कंट्रोलर, ठीक है। अगला आपका ए शॉर्ट वेव गाइड होता है, मेटल कुकिंग और हीटिंग चैम्बर होता है, फिर टर्न, टर्नेबल, टर्न टेबल होता है, घूमने वाला टेबल होता है इस फॉर्म में। फिर आपका होता है कंट्रोल पैनल। तो इस सारे आपके कंपोनेंट होता है microwave oven में। तो आपके स्क्रीन पे आ रहा है, आप देखेंगे कि जो माइक्रोवेव का, माइक्रोवेव का जो फिगर है कुछ इस फॉर्म में होता है, ठीक है। तो इसको हम लोग एक्सप्लेन करेंगे कि जो माइक्रोवेव है इस तरह से इसका फिगर बनाएंगे। माइक्रोवेव जो एवन है, ठीक है, यहाँ पे आपका पावर प्लग होगा, सबसे पहले आपका पावर प्लग होगा, यहाँ पे आपका सेट जो स्टेप, स्टेप अप ट्रांसफार्मर होगा, ठीक है, यहाँ पे आपका फिल्टर होगा, ये आपका ओवन कैविटी है, ठीक है, ये आपका हीट चे-, हीट चैम्बर है, ये आपका है मैग्नेट्रॉन ट्यूब, ठीक है। माइक्रो, जो मैग्नेट्रॉन है, जो माइक्रो कंट्रोलर है वो यहाँ पे है आपका मैग्नेट्रॉन ट्यूब, ठीक है। यहाँ पे जो ये वाला है वो आपका वेव गाइड है और यहाँ पे क्या है, मोड स्ट्रीटर है, ठीक है। तो इसको सिर्फ डीपली नहीं पढ़ना, सिर्फ आपको इस फिगर को बना देना है और इसको लिख देना है कि यहाँ पे क्या है आपका, यहाँ पे क्या है, ये क्या है आपका, ये क्या है आपका, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या है और ये क्या है आपका। यहाँ पे फूड को रखेंगे और यहाँ से पावर सप्लाई ऑन करेंगे तो फूड जो होगा वो हीट हो जाएगा, या फिर अगर फूड पका हुआ नहीं है तो पक जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से होता है आपका माइक्रोवेव। अब हम लोग देखते हैं टिपिकल स्पेसिफिकेशन। microwave oven अगर आ जाता है आपका तो इसका टिपिकल एक स्पेसिफिकेशन आप लिख सकते हैं, अपनी मर्जी से लिख सकते हैं। तो पहला आप लिख सकते हैं इसमें पावर सोर्स, पावर सोर्स कितने की ज़रूरत है, या 220 कर सकते हैं। तो जो पावर सप्लाई, जो पावर सोर्स है 220 हर्ट्ज होगा। पावर कंजप्शन कितना होता है इसमें, तो 12.7 एम्पियर होता है और 1.460 वाट होता है पावर कंजप्शन, ठीक है। कुकिंग जो पावर होता है वो कितना होता है, 1250 वाट होता है, ठीक है। अगला जो है आपका वा-, वो ऑपरेटिंग फ्रिक्वेंसी, किस फ्रिक्वेंसी पर ऑपरेट करता है, तो नियर अबाउट आपका 2450 इस फ्रिक्वेंसी पे ऑपरेट करता है कौन, microwave oven. अगला जो पॉइंट है इसका डायमेंशन, तो अलग-अलग डायमेंशन में अवेलेबल होता है, अपनी मर्जी से लिख सकते हैं, ठीक है। अगला जो पॉइंट है इसका नेट वेट, तो नेट वेट की अगर हम लोग बात करें, अप्रॉक्स अगर माने, लगभग नियर अबाउट माने तो टेन के जी के आसपास इसका वेट होता है। इससे थोड़ा ज़्यादा भी हो सकता है, अधिक भी हो सकता है, आप इससे कम अधिक भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब हम लोग समझते हैं जो microwave oven है इसका एडवांटेज क्या है। तो फर्स्ट एडवांटेज है आपका saves time and energy, time को सेव करता है, एनर्जी को भी सेव करता है, ठीक है। अगला point safer than general fuel stove, जो भी हम लोग पहले के समय में फ्यूल स्टोव यूज़ करते थे, आज भी के समय फ्यूल स्टोव यूज़ करते हैं, उनसे सेफर होता है, ठीक है, इसमें किसी प्रकार का खतरा नहीं होता है। अगला point taste of foods remain same, जो फूड का टेस्ट है वो सेम बना रहता है, ये नहीं है कि उसका जो फूड का, जो फूड का टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं है। अगला point reduce the consumption of, जो ऑयल, जो तेल का कंजप्शन होता है वो भी इसमें रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। अगला point if properly used microwave, microwave cooking does not affect by nutrients content the content of food. तो अगर हम लोग इसको परफेक्टली प्रॉपरली इसको यूज करें तो जो microwave oven होगा उसमें क्या होगा, जो भी फूड होगा वो पकाया जाएगा या गर्म कर किया जाएगा तो उसके जो न्यूट्रिएंट्स होंगे, जो उसके प्रोटीन होंगे वो अफेक्टेड नहीं होंगे, ठीक है। तो ये सारे इसके एडवांटेज होते हैं प्रोसेसर के बारे में, ठीक है। food processor क्या होता है इसको आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा, इसका ब्लॉक डायग्राम क्या होता है ये भी समझ में आएगा, इसका एडवांटेज क्या है ये भी समझ में आएगा। तो सारे टॉपिक को हम लोग बारी बारी से कवर करेंगे, एक एक टॉपिक वाइज का कवर करेंगे, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि बहुत अच्छे से आपको समझ में आने वाला है। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट हम लोग देखते हैं, यह वैद्युत चालित युक्ति है, मतलब इलेक्ट्रिक मोटर होता है जो भोज्य पदार्थों को काटने या फिर मिक्स, मिक्स करने के, के कार्य करती है। तो फूड जो प्रोसेसर, प्रोसेसर्स होते हैं वो आपके स्क्रीन पे आ रहे हैं। इसका जो फिगर होता है कुछ इस फॉर्म में होता है, बहुत सारे लोग इसका फिगर इसको आप देखे भी होंगे अपने घरों में, ठीक है। इसका यूज़ क्यों करते हैं, जो भी भोज्य पदार्थ हैं, जो भी हम लोग का घरों में यूज़ करने वाले भोज्य पदार्थ हैं उनको कट करने के लिए, कटिंग के लिए यूज़ होता है या फिर मिक्सिंग के लिए होता है, ठीक है। उसको मिक्स करने के लिए होता है या फिर इसको कट करने के लिए इसका यूज होता है फूड प्रोसेसर्स का। अगला पॉइंट वर्सेटाइल किचन अप्लायंस होता है, ठीक है, जो कि फूड को तैयार करने में विभिन्न कार्य कर सकता है, जैसे आपका चॉप हुआ, स्लाइस हुआ, शेड हुआ, ग्रिड हुआ, प्यूरी हुआ, ये सारे काम कर सकता है कौन, फूड प्रोसेसर्स, ठीक है। अगला पॉइंट फूड प्रोसेसर्स के बेस में एक इलेक्ट्रिक मोटर होता है जो कि वर्टिकली सॉफ्ट में टर्न हो करती है। एक बॉयल जो कि जनरली पारदर्शी, ट्रांसपेरेंट, पारदर्शी मतलब ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक का बना होता है, सॉफ्ट में फिट होता है, इसी सॉफ्ट में कटिंग ब्लेड्स भी अटैच होते हैं। तो ये सारे हैं इसका जो पार्ट होते हैं उसके बारे में, ठीक है। इसका जो बेस होता है, जो food processor है उसमें जो बेस होता है उसके बीच में एक इलेक्ट्रिक मोटर होता है, ठीक है। इलेक्ट्रिक मोटर में क्या होता है, एक वर्टिकल सॉफ्ट होता है, उसी पे टर्न करती है, उसी पे घूमता है कौन, इलेक्ट्रिक मोटर, ठीक है। तो इस तरह से इसका लिख सकते हैं इसके बारे में। अगला पॉइंट हम लोग देखते हैं जो कि बॉयल के बॉटम में लगे होते हैं। इसके अतिरिक्त स्लाइसिंग डिशेस भी अटैच होते हैं, ठीक है। स्लाइसिंग डिशेस मतलब जो भी काटने वाले डिशेस होते हैं। अगर एक कटिंग डिवाइस है, ठीक है, जो भी हम लोग का यूज हो रहा है घर में, जो भी हम लोग यूज कर रहे हैं भोज्य पदार्थ, अगर हम लोग कोई भी यूज कर रहे हैं भोज्य पदार्थ तो उसको कट करने के लिए, उसके लिए तो कटिंग को मशीन, कटिंग तो चाहिए ही, ठीक है। स्लाइसिंग जो डिशेस होते हैं वो चाहिए ही। तो यहाँ पे मोटर होता है आपका, यहाँ पे जब पावर सप्लाई देंगे तो घूमेगा, यहाँ पे जो भी भोज्य पदार्थ रहेगा उसको कट करेगा, ठीक है, या फिर मिक्स करेगा। अगला पॉइंट, मॉडर्न food processor में सुरक्षा उपकरण भी लगे होते हैं जो कि बॉयल के बेस से ठीक प्रकार से कनेक्ट न होने पर या बॉयल की लीड ठीक प्रकार से न लगे होने की स्थिति में मोटर को ऑपरेट नहीं होने देते, ताकि अप्रिय स्थिति से बचा जा सके। तो जो आधुनिक food processors आ रहे हैं उसमें कई सारे सुरक्षा उपकरण भी लगे होते हैं, क्योंकि अगर जो बेस है उसमें जो कनेक्ट है बॉयल वो सही से नहीं है कनेक्ट है, या फिर जो मोटर है वो भी सही से कनेक्ट नहीं है, या फिर और कोई दिक्कत है, तो अगर कोई दिक्कत है food processor में तो जो मॉडर्न प्रोसेसर आ रहे हैं उसमें food processor है उनको स्टार्ट ही नहीं होने देंगे अगर कोई दिक्कत है, ठीक है। अब हम लोग देख-, देखते हैं इसका एडवांटेज क्या है। तो फास्ट फूड प्रिपरेशन होता है और जल्दी से जल्दी जो फूड होता है तैयार हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग अगर हाथ से वही चीज़ काटते तो ज़्यादा समय लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे कम समय में कट जाता है। अगला पॉइंट चॉपिंग के लिए इसका होता है यूज, इसलिए अभी इसका एडवांटेज है। हेल्दी कुकिंग होता है। अगला पॉइंट कुकिंग लार्ज मिल्स होता है। अगला पॉइंट सोप्स होता है। तो ये सारे इसके एडवांटेज हैं। हम लोग देखते हैं जो food processor है उसका ब्लॉक डायग्राम, ठीक है। ब्लॉक डायग्राम सिर्फ आपको ब्लॉक डायग्राम बनाना है, इसको ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करना है आपको। तो फर्स्ट ब्लॉक आप देख-, देखेंगे तो प्रोग्रामिंग डिवाइस होता है यहाँ पे, ठीक है, प्रोग्रामिंग डिवाइस होता है, ठीक है। अब आप फिर आपका, आपका प्रोग्रामिंग डिवाइस के थ्रू यहाँ पे आपका कम्युनिकेशन इंटरफेस होता है, यहाँ से आपका प्रोसेसर होता है, ठीक है। माइक्रो प्रोसेसर यहाँ पे होता है और यहाँ से हम लोग इनपुट इंटरफेस कर देते हैं। इंटर इनपुट इंटरफेस वाला ब्लॉक है, ये आपका आउटपुट इंटरफेस है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग पावर सप्लाई देते हैं, तो इसको भी पावर सप्लाई देंगे, इसको भी पावर सप्लाई देंगे, इसको भी पावर सप्लाई देंगे। यहाँ से हम लोग इनपुट करते हैं, यहाँ से हम लोग को आउटपुट मिलता है। तो इस फॉर्म में कुछ होता है food processor का जो ब्लॉक डायग्राम होता है। इसको आपको एक्सप्लेन नहीं करना है, सिर्फ आपको इसको बना लेना है कि ये इस सारे ब्लॉक होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपका प्रोग्रामिंग डिवाइस हो गया, यहाँ पे भी प्रोग्रामिंग डिवाइस होगा, यहाँ पे कम्युनिकेशन इंटरफेस होगा, यहाँ पे होगा आपका प्रोसेसर, माइक्रो प्रोसेसर, ठीक है। इसके जो इनपुट इंटरफेस इधर होगा, आउटपुट इंटरफेस इधर होगा। इसके नीचे क्या होगा, पावर सप्लाई, जहाँ से हम लोग पावर सप्लाई अप्लाई करेंगे। तो इसका होता है आपका बेसिक ब्लॉक डायग्राम। फिर हम लोग देखते हैं जो प्रैक्टिकल ब्लॉक डायग्राम होता है, आपके स्क्रीन पे आ रहा है जो food processor है उसका फिगर, ठीक है, जो प्रैक्टिकली हम लोग यूज करते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे आप तो सबसे पहले आपका यहाँ पे होगा ऑन ऑफ पल्स कंट्रोल, ठीक है, ऑन ऑफ पल्स कंट्रोल ये सारे हैं। यहाँ से भी हम लोग ऐसे घुमा सकते हैं इसको। और यहाँ पे जो है आपका बॉयल है, ये आपका मेटल ब्लेड है, ठीक है, मेटल ब्लेड है। यहाँ पे हम लोग जो भी सामान रखेंगे वो कटिंग करने के लिए है। यहाँ पे आपका ब्लेड सॉफ्ट है, ठीक है, और ये आपका फीड ट्यूब है और ऊपर वाला आपका पल्सर है, पसर है, ठीक है। तो इस तरह से इसका फिर जो food processor है उसका फिगर, प्रैक्टिकल जो फिगर होता है इस फॉर्म में होता है। इसको बनाने की ज़रूरत नहीं है, आप उस जो food processor है उसका बेसिक बनाएंगे, बेसिक नॉलेज लिखेंगे उसका, फिर उसका ब्लॉक डायग्राम बनाएंगे, ठीक है, उतने में आपको अच्छा नंबर मिलेगा।
इलेक्ट्रॉनिक्स लॉक भी आपका इंपॉर्टेंट है। तो इसमें सबसे पहले हम लोग देखते हैं digital electronics लॉकिंग डिवाइस। तो जो digital electronics lock होता है वो एक प्रकार का लॉकिंग डिवाइस होता है, ठीक है, लॉकिंग डिवाइस होता है। अगला पॉइंट, इलेक्ट्रिक करंट पर ऑपरेट करता है, लेकिन जो इलेक्ट्रिक लॉकिंग डिवाइस होता है लेकिन ये इलेक्ट्रिक करंट पे ऑपरेट करता है, जब इसको करंट देंगे तभी ये काम करेगा, ठीक है। इसके अंतर्गत वह सभी डिवाइसेस आती हैं जो pin codes, R F I L D codes, biometric fingerprint द्वारा अनलॉक या फिर लॉक होती हैं, ठीक है। तो ये सभी डिवाइस है जो हम लोग बायोमेट्रिक है, जो फिंगरप्रिंट है, जो फिंगरप्रिंट अपने मोबाइल को, जो मोबाइल हम लोग यूज़ करते हैं, स्मार्टफोन जो यूज़ करते हैं, उसके पीछे हम लोग देखते हैं फिंगरप्रिंट होता है, कई मोबाइल के आगे भी फिंगरप्रिंट होता है। तो यहाँ पे जो वो सब यूज़ करते हैं वो सब क्या है आपका डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स लॉक है, ठीक है। और कई सारे आप एटीएम से पैसा निकालने गए होंगे, वहाँ पे भी पिन का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो वो भी आपका क्या है, आपका डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक लॉक है। अगला पॉइंट, इलेक्ट्रिक लॉक्स में लॉक को एक्चुएट मतलब ऑन करने हेतु मैग्नेट, सोलेनाइड्स या फिर मोटर का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक लॉक में किसी भी लॉक को ऑन करने के लिए सारे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट, इसको ऑन ऑफ करने के लिए ऑथेंटिकेशन का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अगला पॉइंट, यह ऑथेंटिकेशन न्यूमेरिकल कोड्स, पासवर्ड्स या फिर पास फ्रेजेज की फ्रेम में किया जा सकता है, ठीक है। अगला पॉइंट, इलेक्ट्रॉनिक लॉक को ऑथेंटिकेट करने का सबसे ईजिली मेथड क्या है, इसको हम लोग समझते हैं। इसके कीपैड की हेल्प से न्यूमेरिकल कोड या पासवर्ड द्वारा ऑपरेट किया जा सकता है, ठीक है। अगला पॉइंट, लाइक एज हम बैंक में एटीएम कार्ड ऑपरेट करते समय पिन का यूज़ करते हैं, तो ये सारे आपके क्या है, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक लॉक ही है। जब भी हम लोग बैंक से पैसा निकालने जाते हैं तो एटीएम कार्ड लेके जाते हैं, वहाँ पे पिन जो होता है उसको डालते हैं तो पैसा निकलता है। तो वहाँ पे जो प्रोसेस है वो आपका इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल लॉक ही है।
इसका एडवांटेज क्या है? नॉट नीड ऑफ की, इसमें कीज का यूज नहीं होता है, आपको कुंजी चाबी की ज़रूरत नहीं है इसमें। फास्ट ऑपरेशन होता है, बहुत तेज़ी से ऑपरेट करता है, ठीक है। Family member can use, family member कोई भी यूज़ कर सकता है। रीप्रोग्राम किया जा सकता है इसको, ठीक है, फिर से रीप्रोग्राम कर सकते हैं। और पिन भी इसकी चेंज की जा सकती है, जो भी हम लोग पिन लगाए हैं, जो भी पासवर्ड लगाए हैं, इसको हम लोग चेंज कर सकते हैं। तो ये सारे आपके एडवांटेज होते हैं। कहाँ पे यूज होता है? होम में भी यूज होता है, ऑफिस में होता है, फ्लैट में होता है, अपार्टमेंट में होता है, स्कूल्स में होते हैं, कॉलेज में होते हैं। तो इन सारे जगह पे, बहुत सारे जगह पे digital electronic lock यूज होते हैं, ठीक है। बात करेंगे वैक्यूम क्लीनर के बारे में, ठीक है। आपके स्क्रीन पे आ रहा है, आप देख सकते हैं वैक्यूम क्लीनर का जो फिगर होता है कुछ इस फॉर्म में होता है। कई सारे लोगों ने वैक्यूम क्लीनर को देखा भी होगा और कई सारे लोगों ने नहीं देखा होगा, ठीक है। तो स्क्रीन पे आ रहा है, आप देख सकते हैं, इस तरह से आपका होता है वैक्यूम क्लीनर। तो इसमें हम लोग बहुत सारा नॉलेज इस Video Lecture में लेने वाले हैं। तो फर्स्ट इसका बेसिक नॉलेज नॉलेज देखा जाएगा, इसका ब्लॉक डायग्राम देखा जाएगा, ठीक है, इसका जो प्रैक्टिकल डायग्राम होता है उसको भी देखा जाएगा। तो सबसे पहला पॉइंट इसमें होगा, इसका जो बेसिक होगा, एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो फर्श और कालीन की धूल को सोखकर सफाई करने का कार्य करता है। तो वैक्यूम क्लीनर का क्या काम होता है, जो भी हम लोग का फर्श होता है उसमें जो भी धूल होते हैं, ठीक है, उसको क्या करता है, उसको सूखने का काम करता है, उसको एब्जॉर्ब करने का काम करता है, ठीक है। तो यही होता है आपका vacuum cleaner. Second point, vacuum cleaner में धूल को एकत्रित करने हेतु तो डस्ट बग या साइक्लोन लगा होता है। इस डस्ट बग में कलेक्ट हुई धूल को बाद में डिसिपेट डिस्पोज किया जा सकता है। तो यहाँ पे जो वैक्यूम क्लीनर हम लोग यूज़ करते हैं उसमें एक डस्ट बग होता है, जिसमें हम लोग जो भी डस्ट वहाँ से ऑब्जर्व कर रहा है वो वैक्यूम क्लीनर उसको उस डस्ट बग में वहाँ पे रख लेता है, फिर बाद में इसको हम लोग बाहर डिस्पोज कर देते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट, यह डिफरेंट साइज और मॉडल्स में अवेलेबल होते हैं। जो वैक्यूम क्लीनर होते हैं वो डिफरेंट साइज में अवेलेबल होते हैं और डिफरेंट मॉडल में भी अवेलेबल होते हैं। इसका यूज घरेलू और औद्योगिक औद्योगिक अनुप्रयोग में किया जा सकता है, कॉमर्शियल यूज में भी किया जा सकता है और इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन में भी इसका यूज किया जा सकता है। अगला पॉइंट, कुछ वैक्यूम क्लीनर डस्ट के साथ साथ तरल पदार्थों को भी ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो कुछ ऐसे जो मॉडर्न वैक्यूम क्लीनर्स होते हैं जो डस्ट को तो एब्जॉर्ब करेंगे ही, साथ में जो भी तरल पदार्थ होगा, ठीक है, उसको भी एब्जॉर्ब कर सकते हैं। अगला पॉइंट, वर्किंग प्रिंसिपल बेस किस पे बेस होता है? इसका वर्किंग प्रिंसिपल निगेटिव प्रेशर पे बेस होता है, क्योंकि जो यहाँ पे धूल है उसको सोखने का काम कर रहा है, अपने तरफ खींचने का काम कर रहा है, मतलब प्रेशर वहाँ से जनरेट कर रहा है, तो निगेटिव प्रेशर पे काम करता है। तो इसको याद रखना होगा आपको कि जो वैक्यूम क्लीनर होता है वो निगेटिव प्रेशर पे वर्क करता है, ठीक है। या फिर बोल सकते हैं difference of air pressure, air pressure के डिफरेंस पे भी बोल सकते हैं कि वर्क करता है, ठीक है। लेकिन निगेटिव प्रेशर आप बोलेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। अगला पॉइंट, इसमें एक इलेक्ट्रिक मोटर द्वारा एक फैन को ड्राइव किया जाता है, मतलब चलाया जाता है, ठीक है। इलेक्ट्रिक मोटर लगेगा जिससे फ़ैन को चलाया जाएगा, जिससे कि मशीन के अंदर प्रेशर कम हो जाता है। और जिस जब जब मोटर चलेगा, ठीक है, जो फ़ैन है वो चलेगा जब, तो यहाँ पे उसके अंदर का जो प्रेशर होगा कम हो जाएगा और एटमॉस्फेरिक जो प्रेशर होगा वो कालीन से हवा को नोजल में पुश करता है, जिससे डस्ट बग में जाकर कलेक्ट हो जाता है। तो जब अंदर का प्रेशर कम होगा तो यहाँ से जो होगा वो डस्ट को अपनी तरफ खींचेगा और डस्ट बग में उस डस्ट को ले आके कलेक्ट कर देगा, ठीक है। और बाद में उसको बाहर हम लोग जहाँ भी डिस्पोज करना चाहते हैं उसको डिस्पोज कर सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं जो वैक्यूम क्लीनर है उसका एडवांटेज क्या है। अगर हम लोग बात करें तो इसका फर्स्ट एडवांटेज है इजी टू यूज, आसानी से हम लोग यूज़ कर सकते हैं, कोई भी इसका यूज़ कर सकता है। सेव्स टाइम एंड एनर्जी, तो आपके टाइम को भी बचाएगा, आपके एनर्जी को भी बचाएगा vacuum cleaner. Low cost tools, ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं होता है, ठीक है। जो छो जो छोटे वैक्यूम क्लीनर होते हैं वो ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं होते हैं। विथ एडवांस फीचर, तो आज के जो मॉडर्न वैक्यूम क्लीनर आ रहे हैं, वैक्यूम क्लीनर, वो क्या है, उसमें एडवांस फीचर्स आ रहे हैं, ठीक है। और एंड रिमूव पिट हेयर, तो ये सारे हैं आपके एडवांटेज किसके, वैक्यूम क्लीनर के, ठीक है। जो ब्लॉक डायग्राम होता है वैक्यूम क्लीनर का ब्लॉक डायग्राम समझते हैं, ठीक है। तो इसमें चार ही ब्लॉक होगा, बहुत ही आसान, बहुत ही इजी है इसका ब्लॉक डायग्राम, ठीक है। जो वैक्यूम क्लीनर का वैक्यूम क्लीनर है या फिर वैक्यूम प्रेशर भी बोल सकते हैं, उसका जो ब्लॉक डायग्राम है उसमें चार ही ब्लॉक होंगे। तो फर्स्ट जो ब्लॉक होगा वो माइक्रो कंट्रोलर का होगा, ठीक है। सेकंड ब्लॉक होगा आपका इंटरफेस सर्किट, यहाँ पे होगा आपका आईआर डिटेक्टर, यहाँ पे होगा आपका ड्राइविंग मोटर। तो ये चार ही ब्लॉक इसमें होता है। और इसका जो ब्लॉक डायग्राम है बहुत ही इजी है, ठीक है। इनके बारे में आपको ज़्यादा नहीं लिखना है, सिर्फ आपको इसका ब्लॉक डायग्राम बनाना है। अब हम लोग देखते हैं जो वैक्यूम क्लीनर होता है उसका जो प्रैक्टिकल सर्किट होता है कैसे होता है। तो यहाँ पे देखेंगे आप, ये आपका पैनल रहेगा नीचे का, ठीक है। इसको हम लोग कहाँ पे ले जाएंगे, फर्श के पास ले जाएंगे, फर्श के पास ले जाएंगे। Air, dust air, dirt air या फिर पार्टिकल्स यहाँ पे होंगे, ठीक है। कई सारे पार्टिकल्स यहाँ पे होंगे जब। अब क्या होता है, इसके अंदर का जो पार्ट है उसमें क्या क्या होते हैं, तो आपका ये है आपका फिल्टर बग, ठीक है, ये आपका फिल्टर बैग है। यहाँ पे आपका इस जो है आपका वो फैन है, ठीक है, ये आपका फैन है। और यहाँ पे जो ए वाला पार्ट है वो क्या है, आपका मोटर है, ठीक है। आप मोटर है यहाँ पे, यहाँ पे प्योर एयर है, बाहर से एयर लेने के लिए, ठीक है। प्योर एयर, जो प्योर एयर होता है उसको बाहर निकालने के लिए, ताकि हीट प्रोवाइड, हीट ना हो, उसके लिए यहाँ पे प्योर एयर होता है। तो यहाँ से क्या होता है कि इस फैन के द्वारा कनेक्ट होता है क्या, जो इस मोटर के द्वारा फैन कनेक्ट होता है। जब मोटर को हम ऑन करते हैं तो फैन चलता है और सारा जो प्रेशर है वो बाहर से अंदर की तरफ आने की कोशिश करता है, ठीक है, बाहर से अंदर की तरफ आने की कोशिश करता है। इसी कोशिश में जो भी डस्ट यहाँ पे होते हैं वो अंदर आप में चले जाते हैं। और जो हम लोग का फिल्टर बग है या फिर जो भी हम लोग कलेक्टिंग के लिए, जो भी डस्ट की कलेक्टिंग के लिए जो बैग रखे हुए हैं इसमें, उसमें जाके आपका जमा हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से होता है इसका प्रैक्टिकल ब्लॉक डायग्राम। इस तरह से यहाँ से जो भी डस्ट होंगे, ठीक है, उसको यहाँ से प्रेशर के द्वारा अपनी तरफ खींच लेगा और यहाँ पे जो बैग होगा, जो भी डस्ट बैग होगा उसमें जाके कलेक्ट कर देगा और बाद में इसको हम लोग बाहर से इसको डिसिपेट कर पाएंगे, ठीक है। तो ये था आपका प्रैक्टिकल ब्लॉक डायग्राम। ये xerox machine के बारे में, फोटो कॉपी करने वाला जो मशीन होता है उसको क्या बोलते हैं, xerox machine. आपके स्क्रीन पे आ रहा है, देख सकते हैं आप, इस जो xerox machine होता है कुछ इस फॉर्म में होता है, ठीक है। तो इसका बेसिक नॉलेज देखेंगे, इसका ब्लॉक डायग्राम देखेंगे, इसका एडवांटेज देखेंगे क्या होता है। तो सबसे फर्स्ट पॉइंट जो है, इलेक्ट्रॉनिक मशीन होता है जो डॉक्यूमेंट या फिर इमेज को डुप्लीकेट फोटोकॉपी करने का कार्य करता है। तो जो xerox machine होता है इलेक्ट्रॉनिक मशीन होता है, जो डॉक्यूमेंट या फिर इमेज होता है उसको डुप्लीकेट या फिर फोटोकॉपी करने के लिए ये यूज होता है, ठीक है। अगला point, a photocopier uses electrostatic charge, ठीक है, टू प्रोड्यूस ए कॉपी। तो जो xerox machine होता है उस किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज पे, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं इसका वर्किंग। जो xerox machine होता है वो कई पार्ट में वर्क करता है। तो सबसे पहला जो इसका पार्ट है वो चार्जिंग है, ठीक है। तो चार्जिंग में सिलेंड्रिकल डम को एक high voltage wire charge rotor द्वारा इलेक्ट्रोस्टैटिकली चार्ज किया जाता है। इस डम में फोटो कंडक्टिव मटेरियल की कोटिंग होती है, ठीक है। और जो फोटो कंडक्टर क्या होते हैं उसको समझते हैं, एक प्रकार का सेमीकंडक्टर होता है, ठीक है, जो लाइट पड़ने पर ही कंडक्ट करता है, जिसको फोटो डायोड भी कह सकते हैं, ठीक है। फोटो कंडक्टर मतलब क्या होता है, एक सेमीकंडक्टर होता है जिसपे जो जब लाइट पड़ेगा फोटो कंडक्टर पे तभी ये वर्क करेगा। तो ये होता है इसका चार्जिंग वाला पार्ट। अब हम लोग देखते हैं दूसरा होता है आपका एक्सपोज। एक्सपोज में हम लोग देखते हैं एक ब्राइट लैंप द्वारा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को इल्यूमिनेट, इल्यूमिनेट किया जाता है। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के white area photo conductive drum की सरफेस पर लाइट को रिफ्लेक्ट करते कर देते हैं और डम के वह एरिया जो लाइट द्वारा एक्सपोज्ड होते हैं कंडक्टिव हो जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह से काम करता है कौन, एक्सपोज। अगला जो पॉइंट है वो आपका डेवलपिंग है, ठीक है। टोनर पॉजिटिव चार्ज होता है, इसमें टोनर का हम यूज़ करते हैं जो कि पॉजिटिव चार्ज होता है। जब हम इसको डम को अप्लाई करते हैं तो यह निगेटिव चार्ज एरिया द्वारा अटैच होकर उसमें चिपक जाता है, ठीक है। तो इसमें सारा खेल आपका चार्जर चार्जिंग का है, पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज, ठीक है। पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज का खेल है इसमें जो xerox machine है। अगला इसमें आता है आपका ट्रांसफ़र। अब ड्रम के सरफेस पर बनी इस टोनर इमेज को पेपर पर ट्रांसफ़र किया जाता है। चूँकि पेपर पर जो चार्ज होता है वो ड्रम के चार्ज से निगेटिव होता है, अतः टोनर इमेज पेपर पर ट्रांसफ़र हो जाती है। तो मैंने सबसे पहले ही बताया आपको, जो xerox machine है उसमें सारा खेल ही पॉजिटिव चार्ज का है, निगेटिव चार्ज का है।
अगला पॉइंट फ्यूजिंग, ठीक है, तो कई सारे पार्ट में इसको वर्क करता है। तो जो इसका लास्ट पॉइंट है वो आपका फ्यूजिंग है। हीट और प्रेशर रोलर की हेल्प से टोनर को मेल्ट करके पेपर पर बैंड कर दिया जाता है, ठीक है। तो इसका फोटोकॉपी हम लोग को मिल जाता है। अब हम लोग देखते हैं इसका, इसका स्पेसिफिकेशन देखते हैं। तो जो मैक्सिमम कॉपीज होता है वो नौ सौ निन्यानवे कॉपीज हम लोग ले सकते हैं, मैक्सिमम कॉपीज एक बार में। वन अप टाइम जो होता है, मतलब कितने सेकंड में हम लोग को फोटो कॉपी कर देगा, तो आपका ट्वेंटी नाइन उनतीस सेकेंड में, ठीक है। कॉपी रिजोल्यूशन कितना होता है आपका, तो ट्वेल्व हंड्रेड होता है D P I is two into six six hundred D P I, ठीक है। इसमें जूम मैक्सिमम कितना हो सकता है आपका, आठ सौ परसेंट। जूम मिनिमम को कितना हो सकता है आपका, ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। तो इसका जो हम लोग यूज़ कर रहे हैं xerox machine, उसका जो जूम मैक्सिमम है, कितना जूम कर सकते हैं, मैक्सिमम कितना जूम कर सकते हैं, उसका एट हंड्रेड परसेंट, ठीक है। और यहाँ पे मिनिमम कितना कर सकते हैं, कम से कम कितना कर सकते हैं, ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। तो ये आपका टाइपिकल स्पेसिफिकेशन है xerox machine का। अब हम लोग देखते हैं इसका एडवांटेज क्या है। तो फर्स्ट एडवांटेज है मल्टीपल कॉपिंग हम लोग मिल सकता है। सेकंड है आपका हाई क्वालिटी प्रिंटेड डॉक्यूमेंट हो सकता है, होता है। फिर आपका लो कॉस्ट ऑपरेटिंग होता है, ऑपरेटिंग जो इसका होता है लो कॉस्ट पे होता है। Fast and easy to use होता है, ठीक है, फास्ट होता है और इजी, आसानी से हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। Based on the concept of paper and data handling, तो इसका जो कॉन्सेप्ट होता है पेपर और डेटा हैंडलिंग पे होता है। तो इस सारे इसके एडवांटेज हैं, ठीक है, बारे में, ठीक है। scanners क्या होते हैं इनके बारे में हम लोग कवर करेंगे, इसका एडवांटेज क्या है, सारे टॉपिक को बारी बारी से कवर करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपके एग्जाम में पूछ सकता है। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट इसका बेसिक हम लोग समझते हैं। It is a device that is use to producing and extract digital image replica of a photo, text written in paper और इवन ऑन एन ऑब्जेक्ट। तो क्या होता है आपकी किसी भी इमेज को या फिर कोई भी टेक्स्ट है जो कि लिखे हुए हैं, ठीक है, उसको स्क्रीन करने का, उसको स्कैन करने का काम करता है, ठीक है। एक तरह से उसका रिप्लिका होता है, ठीक है, इमेज रिप्लिका होता है। जो भी फोटो है या फिर जो भी इमेज है या फिर जो भी टेक्स्ट लिखे हुए हैं, जो भी पेपर में ऑब्जेक्ट है, उसको क्या करेगा आपको डिजिटली फॉर्म में स्कैन करेगा, ठीक है। अगला point, this digital image can be saved as a file. तो जो भी डिजिटल इमेज में आपका हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, स्कैन, स्कैन कर लेगा, वो फिर से कहाँ पे सेव कर सकते हैं आपको, वो आप अपना फाइल सेव कर सकते हैं अपने कंप्यूटर में, ठीक है, या फिर अपने मोबाइल पर। To your mobile and can be used to enhance the image और apply it to the web. और इसको हम लोग जो भी हम लोग का डिजिटल जो इमेज होगा उसको सेव कर सकते हैं अपने कंप्यूटर में या फिर मोबाइल में, और उस इमेज को फिर से कहीं पे भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, या फिर कहीं पे भेज सकते हैं, उसको सेंड कर सकते हैं। अगला point, most commonly used scanner is the flat bed scanner. तो ज़्यादातर जो स्कैनर यूज होता है उसका क्या नाम है, फ्लैट बेड, ठीक है। फ्लैट बेड स्कैनर जो होता है वो ज़्यादातर यूज होता है। In which you keep the object on top of the glass window, ठीक है। अगला point, the image and text, the image and text are obtained externally through the process of optical character recognition, ठीक है। इसी प्रोसेस के थ्रू जो भी हम लोग को मिलेगा, जो भी इमेज होगा, जो भी टेस्ट होगा, उसको स्कैन कर पाए, स्कैन कर पाएगा कौन, स्कैनर। नेक्स्ट इसका point, scanner consist of a flat transparent glass bed, ठीक है, under which the CCD sensors, lamp, lenses, filter, also mirror और फिक्स। तो स्कैनर में आपके कई सारे ग्लास होते हैं जो कि ट्रांसपेरेंट, फ्लैट ट्रांसपेरेंस होते हैं, उनके अंदर आपके कई सारे सेंसर होते हैं, लैंप होते हैं, लेंसेज होते हैं, फिल्टर्स होते हैं और मिरर्स कई सारे फिक्स होते हैं, ठीक है। अगला point, document has to be placed on the glass bed, there will also be cover to close to scanner. तो डॉक्यूमेंट में क्या होगा, आप जो भी ग्लास बेड है उस पर रखेंगे अपने डॉक्यूमेंट को और उसको स्कैन करेगा, ठीक है, स्कैनर के द्वारा उसको स्कैन करेगा, पूरा कवर किया जाएगा, फिर इसको आपको डिजिटल फॉर्म में इसका आउटपुट मिलेगा, ठीक है। कवर में आइदर बी वाइट और ब्लैंक इन कलर, तो इसमें भी आपको कई सारे कलर का ऑप्शन मिल जाता है कि आपका ब्राइटनेस कितना चाहिए, वाइट में चाहिए या फिर ब्लैक में चाहिए, ठीक है। अगला point, this colour helps in providing uniformity in background. तो आपका जो बैकग्राउंड है उसमें अन यूनिफॉर्मिटी प्रोवाइड करने के लिए सारे कलर्स, जो भी कलर्स हम लोग को मिल रहा है वो होते हैं। अगला point, this uniformity will help the scanner software to determine the size of the document to be scan. तो यही जो यूनिफॉर्मिटी है उसका काम क्या है कि जो भी स्कैनर के सॉफ्टवेयर है उसको बताएगा कि जो भी स्कैन करने वाले हम लोग डॉक्यूमेंट उसका साइज़ कितना, कितना है, ठीक है, उसका साइज, उस डॉक्यूमेंट का साइज़ कितना है, उस हिसाब से आपका जो स्कैनर होगा, जो स्कैनर का सॉफ्टवेयर होगा स्कैन करेगा, ठीक है। तो जो नेक्स्ट पॉइंट है उसके बारे में, the lamp brightness up the test to be Scanned. Most scanners use a cold cathode fluorescent lamp. तो बहुत सारे स्कैनर जो होते हैं तो किस किसका यूज़ करते हैं, सी सी एफ एल का, कोल्ड कैथोड फ्लोरोसेंट लैम्प का यूज़ करते हैं, ठीक है, जो बहुत सारे scanners हैं। अगला हम लोग देखते हैं इसमें कलर डेप्थ क्या होता है। इन कलर स्कैनिंग, ठीक है, दो प्रकार की स्कैनिंग भी होती है, ब्लैक एंड वाइट स्कैनिंग भी होती है और कलर भी स्कैनिंग होती है। तो कलर स्कैनिंग में the colour depth refers to the number of colours that can be produced by the scanner. तो कई सारे नम, कई सारे कलर्स हम लोग प्रोवाइड करा सकते हैं, जो जिस भी हम लोग को कलर में स्कैन करना है अपने डॉक्यूमेंट को, अपने इमेज को या अपने टेक्स्ट को, हम लोग करा सकते हैं। Through a 24 bit per pixel scanner is sufficient enough there और the scanners with 30 bits and 36 bits available in the market. तो 30 बिट और 36 बिट में मार्केट में अवेलेबल होता है स्कैनर, ठीक है। इतना जो बिट है आपका सफिशियंट है किसी भी इमेज को, अ, स्कैन करने के लिए या फिर किसी भी इमेज को या फिर किसी भी टेक्स्ट को स्कैन करने के लिए डिजिटली फॉर्म में, ठीक है। तो ये होता है आपका कलर डेप्थ। अगला इसका है एडवांटेज, कहाँ कहाँ पे इसका एडवांटेज है, कितना इसका एडवांटेज है, कौन कौन सा। तो सेव टाइम्स एंड एनर्जी, तो जो स्कैनर होता है आपके एनर्जी को भी बचाता है और आपके टाइम को भी बचाता है। इम्प्रूव्ड सिक्योरिटी, ठीक है, इसकी सिक्योरिटी भी अच्छी होती है। इम्प्रूव्ड कस्टमर सर्विस, अगर हम लोग कस्टमर सर्विस की बात करें तो भी इसमें इम्प्रूव की जा सकती है। और रिड्यूस स्टोरेज स्पेस, इससे क्या होता है आपका जो स्टोरेज स्पेस होता है वो भी रिड्यूस हो जाता है, क्योंकि जो भी हम लोग स्कैन करेंगे उसका जो साइज होगा कम होगा, ठीक है। तो यही था आपका स्कैनर। तो आई होप यह Video Lecture आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो यहीं पे आपका कंज्यूमर electronics का जो भी सारे टॉपिक है वो कवर किए जा चुके हैं, ठीक है। इसमें जो भी सारे आपके टॉपिक है कंज्यूमर electronics को सारे कवर कर चुके हैं। अगर कोई टॉपिक और पढ़ना चाहते हैं आप तो कमेंट जल्दी से कीजिएगा, क्योंकि एग्जाम आने वाला है। कोई भी टॉपिक हमने छोड़ा नहीं है, सारे टॉपिक को आपको पढ़ा दिया है, जो भी इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको भी मैंने पढ़ा दिया है, ठीक है। तो इसके बाद मिलेंगे हम लोग एग्जाम के बाद, तब तक आप एग्जाम दे के आइएगा, अच्छे से एग्जाम दीजिएगा, ठीक है। अच्छे से उसमें लिखिएगा सारे टॉपिक, जो भी क्वेश्चन आएंगे उसको सारे क्वेश्चन को आप कवर कीजिएगा, कोई भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है। अगर कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है फिर भी उसके आसपास की जो चीज़ें उसमें लिखना है, कोई भी क्वेश्चन उसमें ब्लैंक छोड़ के नहीं आना है। कंज्यूमर electronics से मेरा मानना है कि अगर आप अच्छा लिख के आते हैं तो इसमें 45 नंबर से कम नहीं मिलेगा, ठीक है। 50 में आपका 45 नंबर मिलेगा। जिस तरह से मैंने पढ़ाया आपको, इस तरह से अगर लिख के आते हैं, शॉर्ट में लिख के आते हैं, ठीक है, जो भी हमने पॉइंट बताया उसको अपने अपने भाषा में लिख के आते हैं, तब भी आपको 45 नंबर प्लस मिलेगा, ठीक है। 45 प्लस नंबर आपको मिलने वाला है, ठीक है। अगर थोड़ा थोड़ा लिखेंगे तब भी आपको 40 या 35 नंबर मिलेगा ही, कम से कम मिलेगा, ठीक है, उतना कम से कम मिलेगा, लेकिन मैक्सिमम जो नंबर होगा वो 45 से प्लस ही मिलेगा, अगर अच्छे से आप इस सारे टॉपिक को लिख पाएंगे, ठीक है।
तो बेस्ट ऑफ लक एग्जाम के लिए, एग्जाम में अच्छा करिए, ठीक है। तो मिलते हैं अब एग्जाम के बाद, तब तक खुश रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते रहिए, अच्छे से एग्जाम दीजिए। एग्जाम के बाद आप कमेंट करके बताइए कि आपका एग्जाम कैसे हुआ, जो भी मैंने टॉपिक पढ़ाया है वो सारे फंसे हैं, सारे एग्जाम में आए हैं कि नहीं आए थे, ठीक है। तो इसके बारे में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो खुश रहिए, मस्त रहिए, जय हिंद।